राज एक ऐसी समस्या पर काम कर रहा है जिसमें बड़ी संख्याओं का हल करना शामिल है। वह एक ऐसे मोड़ पर पहुंचता है जहां उसे 103 का वर्ग करने की जरूरत है, पर उसे एहसास होता है कि 103 का 103 से गुणन करने में बहुत समय लगेगा। क्या आप इस समस्या को बेहतर तरीके से हल करने में उसकी मदद कर सकते हैं? दोस्तों, इसके लिए आइए इस सत्र में सर्वसमिका नामक एक गणितीय अवधारणा के बारे में जानें। चलिए पहले 103 को 100 और 3 जैसी दो सरल संख्याओं के जोड़ जैसे लिखते हैं। तो 103 का वर्ग 100 और 3 के जोड़ के वर्ग के बराबर होगा। पर हमने इसे 100 और 3 में क्यों बांटा? असल में 100 और 3 के जोड़ का वर्ग यह निकलता है। हम देख सकते हैं कि 100 और 3 के वर्गों का मान निकालना सरल है और इस पद का मान निकालना भी सरल है। तो हमें अपना उत्तर इसके बराबर मिलता है। क्या यह 103 को 103 के साथ गुणा करने से सरल नहीं था? पर रुकिए, आप सोच रहे होंगे कि यह आया कहां से। आइए देखते हैं। 100 और 3 के योग के वर्ग को ऐसे भी लिखा जा सकता है। आइए अब दाएं पक्ष को वितरण गुण का उपयोग करके सरल करते हैं, तो हमें यह मिलता है। अब ध्यान दीजिए कि 100 को 3 से गुणा करना और 3 को 100 से गुणा करना एक ही बात है। तो इन दोनों को जोड़ा जा सकता है, जिससे हमें 2 गुणा 100 गुणा 3 मिलता है। तो यही वह तरीका है जिससे हमें पिछला व्यंजक मिला। अब मान लीजिए कि हमने बाएं और दाएं तरफ 100 को चर ए और 3 को चर बी से बदल दिया। हमें यह मिलेगा। अब इसका इस्तेमाल करके हम दशमलव संख्याओं का वर्ग ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरणार्थ 6.2 वर्ग। चलिए इसे देखते हैं। हम 6.2 को दो सरल संख्याओं 6 और 0.2 में बांट देते हैं। अब इस समीकरण में हम a को 6 और b को 0.2 के बराबर लेते हैं और तब हमें 6.2 का वर्ग इसके बराबर मिलेगा। तो यह समीकरण हमारे लिए बहुत उपयोगी है। इसका मतलब है कि जब भी हमारे पास दो संख्याएं a और b हैं, तब उनके योग का वर्ग a वर्ग 2 गुणा a गुणा b और b वर्ग के योग के बराबर होगा।
हमें दाएं पक्ष का व्यंजक तब मिलता है जब हम a योग b को a योग b से गुणा करते हैं। हम इस प्रकार के समीकरणों को पहले देख चुके हैं। इस समीकरण को हल करने पर हमें x का सिर्फ एक मान मिलता है जो दो है। पर हमने देखा कि यह समीकरण a और b के दो अलग मानों के लिए सत्य है। पहले हमने a को 100 और b को 3 के बराबर माना था। उसके बाद हमने a को 6 और b को 0.2 के बराबर माना। अब आप यहां रुककर a और b की जगह कोई भी अन्य संख्या रखकर देख सकते हैं। आप देखेंगे कि यह समीकरण a और b के कोई भी मानों के लिए सत्य है। इस प्रकार का समीकरण जो चरों की हर संख्या के लिए सत्य होता है, एक सर्वसमिका कहलाता है। A और b के किसी भी मान के लिए बाएं पक्ष का व्यंजक दाएं पक्ष के व्यंजक के बराबर होता है। तो इस सत्र में हमने देखा कि एक सर्वसमिका क्या होती है। हमने इस सर्वसमिका को भी देखा। अगले सत्र में हम इस सर्वसमिका के कुछ और उदाहरण देखेंगे।